बॉट मॉर्निंग एर्यान वेलकम बैक तु दे चैनल वेलकम बैक तु दूस लॉग तोड़ी संडे संडे स्पेशल सो में दोनों फ्रेश हो गए रेडी हो गए मैंने आधी पूजा की तेहरी करके देदी फिर शुषांत का कॉल आया तो मैं फोट पर बात करने चले के लिए आज हम लोग ने मंगाया है मटन स्पेशल के लास्ट मैंने फिश मंगाया था तो इस बार मैंने मंगाया है मतन वाला मैं आपको दिखाती हूं कॉल तो मतन वाले इसमें इसमें बहुँ प्रोसेस रहे डेडी ना मटन के इस का मंगाया है जो लास्टायम फिश में आया था कि वैसा से उन्को से अधिनेशन है और इसके अंदर इसका ग्रेवी है जो कंबो गाला देडी दिया है औरैइआ अ रैडी में ग्रेवी और इस आपने से भी बहुत सारी जनकों ब्लॉक पसंद है फिश्वाला कितने जन मुझे लिटरली वोड़ में रिशी था कितने बड़े बड़े पीसे थे और एक तब फ्रेश भी था और अज हम ने नाष्टे में बनाया मूंका दोसा किके आज ती भी घर में थी तो मूंका दोसा ह अच्छा कासा हैवी ब्रेकष्ट एसलिए लांच हम थोड़ा आराम से करेंगे एक सवा एक बजे के आसपसर जो रोज का था होता हम्लों का अभी कुकिंग पार्ट बाकी है अमीता खापत पोड़ा बनाती है बहुत ताइम के बाद आज हम लोगे खापत पोड़ा बना है तो उसको बजाता मत बनाना तो आपको चाहिं पारेशन तो पहले में मटन को थोड़ा वॉश करके लेने वाली हूँ स्टाट मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सब्सक्रीन करना चीन है तो अगर आपको फीन हो तो आप फिश को मटन को खीर करके फिर बना सकते हैं बट एक्डम कापटि मिट एक्डम पूरा स्कार्ट समय है कमें वाला हाँ मिज ओम वाली यह मुझा दूला तो यह अच्छे से मैरिनेट हो गया मैंने इसमें थोड़ा सा मिल्ची पाउडर आड़ कर दें आप अपनी हिसाब से थोड़ा चेंजेस भी कर सकते हो ऐसा कुछ नहीं है और आज मैं इसमें कुछ करने वाले हुआ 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 पानी रखना पड़ेगा विके मटन करके ग्रेवी को आड़ करके अच्छे से कुप करके ले लेगे यभी सा मटन रोगन गोश्फ हो गया रेड़ी अब इसको फाइनल टच देते और बहुत अच्छी खुचबू आ रही है मसाला तो इतना अच्छा स्मेल कर रहा है नो एकदम स्पाइस अथेंटिक दाल शी न मटन ग्रेवी मटन रोगन गोश्फ इस रेड़ी आप इसको चापाती ब्रेड या जो भी आपको पसंद है नान अगेरा उसके साथ आप एंजोई कर सकते हो तो दिस रेड़ी आए कंट वेट तो इट इस और सच पे बहुत अच्छी खुचबू आ रही है तो नाइम गोई कर सकते हो आपके लोकेशन के हिसाब से टाइमिक हिसाब से और कर देना एंड मेरे बोलने से भी ज्यादा आप लोग वितिके बोलने से लो हाव अज़ा मटन टेस्स मस्त होता ना यह अच्छा है कि मेरो जिप्स हाँ खुब डिलीशा होता है हाँ हाँ पीसिस पन खुब चा जाता है एंड सच में टेस्स बहुत अच्छा था उसमें फ्रेश ग्रीन चीलिस डाला था ओन्यान था अच्छा लग रहा था अगर आपको बहुत सारे जने जिनको मटन बनाने नहीं आता है कि इस वेरी दिफिकल्ट फिश चिकन यह सब नहीं आता है यह सब बहुत डिफि सब लोगों के लिए हम जैसे जन्रेशन वाले लोगों के लिए यह बहुत ही अच्छा है ना तुछ शॉटकट और सिंपल तरीका है ना शॉप में जाके मटन चूस करना कि इसमें सब कुछ था नली वाला पीस भी था बोन वाला पीस भी था बोन लेस वाले भी चार पांच के लिए कौंटिटी भी अच्छा था ग्रेवी कर टेस्स कौलिटी और कलर भी कितना सुन्दर है था मैंने इस बर कलर वाला मिल्ची पाउडर स्रिफ में आधा चमज डाला था लास्ट तो वह फिश वाले में एक देट चमज जाला था इसमें ओल्री मसाला भी लाल लाल था एकदम रोगन गोश मतलब मुझे बहुत पसंद आया और आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना और इसका अपका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है आप लोग उसमें चेक कर सकते हो और प्लस 20 पसंट डिसकाउंट भी आपको मिल जाएगा अगर आप इशी अज का संदे तो हम लोगो स्पेशल हो ही गया मतन रोगन भोश खाकिया रियाली नाइस मैं ऐसा नहीं बोल हुआ हमेशे आप लोगों को और यह पसंद आता है जो दो नहीं आता है वो ना बोलती हूं पर दिस वस्रीयली नाइस आपको भी पसंद आया डिपती को भी ममी तो खाती ही नहीं है और निशू भी नहीं खाते उन्होंने अभी मतन इतना प्रेफर नहीं करते बड़ हम तीनों को तो बहुत पसंद आया इट वस्टेन ऑन टेन सो आपलों भी ज़रूर एक बार तो मंगा के ठ्राइ कीजेगा आज मैं तानू और जितनी हमें तीनों म एक बेता है नहीं है प्यों में नहीं है नहीं है नहीं है यह लो कि घृवल बहुत जह लों में खाले थो डहीं को बेगी ना दो फाइनली एंडिंग दिस व्लॉग हम लो ने अभी पूरा मोवी कम्पीट किया हिच की वर्ड वेरी वेरी नाइस मूवी वेरी एक लुग देखा मैंनों वह बहुत अच्छा था पूरा मोवी देखा मैंने में एक बर मोवी स्टाट कर दून तब पूरा एंड तक देखना वजो पसंद घई से पीच में छोड़ना नहीं पसंद इस लेक बार बैड गही तो मचे हिलना नहीं पसंद और अब मुझे ह मैं लिए व्लोग यह ओली और बहुत अच्छे से कहा हम लोग का इवनिंग बहुत अच्छे किया जो मैंने आप लोगो मतन का रेसिपी दिखा है वो आप लोग जरूर ट्राइक करना अच्छे किया बहुत अच्छा एडिस्क्शन दिए आप लोग जा कि उनका वेबसाइट चेक कर सकते हो आप चेक कर सकते हो आप लोग अपने अप्लाइ कर सकते हो आप सब आपना ख्याल रखना कर स्माइट यू